हेलो फ्रेंड स्वागत है आप सभी का हमारी यूटूब चैनल टेग इंडिया जोन में दोस्तों आप सभी को आज किस वीडियो में बताऊंगा कि आप लोग किस तरह से अपने वाटसप स्टेटस के अपने मर्जी से किसी को दिखा सकते है जैसे आप चाहिएगा तो उसको द बीना नहीं देख सकता है तो जानने के लिए हमारी इस वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पे नए हो तो वीडियो की निचे आपको जो सब्सक्राइब बटन दिख रहा उस पर किलिक करके साथ उस गंटी वाले आइकन पर किलिक करके और पेसलेटर के हमारी ख्यों तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपना वाट्सव एप को ओपेन करना है तो चली मैं अपना वाट्सव एफ और अपेन कर लेता हूँ ओपन करनी के बाद आपके सामने को चीशत्रार से को इन्टरफेस मिलेगी क तो आपको सबसे पहले थियोडाले बटन को पर आपको किलिक कर देना है किलिक करने के बाद आपको सेटिंग वाले बटन को पर किलिक कर देना है चलिए मैं सेटिंग वाले बटन को पर किलिक कर देता हूं और किली करने के बाद आपको यहाँ पर सबसे फर्स्ट नमर पर अकाउंट का अपसन दिख रहा है तो आपका अकाउंट वाला अपसन के उपर किली कर देना है और किली करने के बाद यहाँ भी आपको सबसे फर्स्ट वाला ही प्राइबसी के उपर किली करना है किली करने के ब कि तीन अप्सन से आपणा ङस्टेटस दिखा सकते हैं पहला माई कंटेक्स यानी माई कंटेक्ट माने जो भी मेरा नंबर decreasing है और दूसरा यानी अपने मर्जी से दिखा सकते जैसि कि इसं पर हम किल्ब करेंगे आप इसमें से जो भी number choose करेंगे वो लोग मेरा status देख सकता है बाकि कोई नहीं देख सकता है तो यहां से अब बै करेंगे तैसरा में यह है कि only your जिसको पास हम share करेंगे WhatsApp वही देख सकता है नहीं तो दूसरा कोई नहीं देख सकता है तो दोस्तो इस तरह से आप अपने status को अपने मर्जी के खिलाब नहीं दिखा सकते है आप लोग कुछी तरह से अपने स्टेटर्स को अपने मर्जी से दिखा सकते है तो दोस्तों आप लोग भी अपने स्टेटर्स को अपने मर्जी के बिना किसी को नहीं दिखा सकते है तो दोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि आप लोगों ने भी सीख लिये होंगे कि किस तरह से अपने स्टिटर्स के अपने मरजी के बिना कि नहीं दिखा सकते है तो सीख लिये तो कॉमेंट करके जरूर बताएगा चैनल पहली बारा है तो सब्सक्राइब करके ही जाईएगा तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में